हाई फ्रेंड्स, मेरा नाम है राज और आप देख रहे हैं Windows Techsolutions. अगर आपको भी अपने Laptop पे Windows 11 के Laptop या डेस्कटॉप पे ऐसा Error आ रहा है, आप Error दे सकते हैं Invalid Partition Table. तो इसको कैसे फिक्स करना है, इसके ऊपर ये पूरी वीडियो है। बेसिकली आपको क्या करना है, अपने Laptop का जो BIOS सेटिंग्स होती है ना, उसको ओपन करना है। तो सबसे पहले हम Laptop को शट डाउन करेंगे। तो एक बार Laptop को पहले शट डाउन कर लेते हैं। आपने Laptop को शट डाउन करना है और इसका जो BIOS है, BIOS ओपन करना है। तो मैं डेल का Laptop यूज़ कर रहा हूँ। तो डेल के Laptop में जो जो F2 फंक्शन की है ना, F2 फंक्शन की, इससे BIOS ओपन होता है। अगर आप HP का Laptop यूज़ कर रहे हैं तो उस केस में आपको F10 जो BIOS की है उसको यूज़ करना पड़ेगा। F10 जो की है इसका यूज़ करके आप BIOS को ओपन कर सकते हो। अगर आप किसी अदर कंपनी का Laptop यूज़ कर रहे हो जैसे आसूस का या फिर लेनोवो का, उस केस में आपको गूगल पे चेक करना पड़ेगा कि उसका जो BIOS है वो किस बटन से ओपन होता है। तो आपने अपने Laptop पहले शट डाउन करना है, उसको फिर ऑन करेंगे वापस, और जैसे ही ऑन होगा ना, आपने F2 जो फंक्शन की है इसको कंटिन्यूसली प्रेस करना है ताकि आपका जो BIOS सेटिंग्स है वो ओपन हो जाए आपके Laptop के अंदर। कंटिन्यूसली प्रेस करेंगे और आप देख सकते हैं मेरा BIOS ओपन हो गया है। उसके बाद आपने सेलेक्ट करना है boot सीक्वेंस वाले ऑप्शन को। तो हम डाउन एरो पे क्लिक करेंगे, ये डाउन एरो पे क्लिक करके हम सेलेक्ट करेंगे boot सीक्वेंस को। और आपने क्या करना है, अभी यहाँ पे करंटली लेगेसी मोड जो है वो सेलेक्ट हो रखा है, आपने इसको UEFI मोड को सेलेक्ट करके अप्लाई कर देना है। तो मैं UEFI मोड को सेलेक्ट कर लेता हूँ। ठीक है, मैंने UEFI मोड को सेलेक्ट किया। UEFI मोड को सेलेक्ट करने के बाद आपने इस सेटिंग्स को अप्लाई कर देना है। बेसिकली क्या होता है कि जो Windows 11 है ना, अगर वो आपकी BIOS की सेटिंग UEFI मोड में होगी तो ही वो बूट करेगा, अदरवाइज वो बूट नहीं करेगा। तो आपने सिंपली BIOS ओपन करके अपने Laptop की जो सेटिंग्स है boot सीक्वेंस को UEFI मोड में चेंज कर देना है। तो मैंने UEFI मोड को सेलेक्ट कर लिया है, उसको अप्लाई भी कर दिया है। अब मैं यहाँ से इसको एग्जिट कर देता हूँ और हम वेट करते हैं। ये जो सेटिंग्स है ना जो मैं कर रहा हूँ UEFI मोड की, चाहे आपका कोई सा भी Laptop का मॉडल हो, चाहे वो डेल का हो, चाहे वो HP का हो, चाहे वो लेनोवो का हो, आपने यही सेटिंग अप्लाई करनी है। तो वेट करते हैं और आप देख सकते हैं बूट हो रहा है यहाँ पे और जो मेरा Laptop है वो बूट हो गया है। तो सिंपली आपको क्या करना है, BIOS में जाके UEFI मोड को सेलेक्ट कर देना है और जो आपका इशू है वो सॉल्व हो जाएगा। तो ये था इस वीडियो में। Thank you.